क्या आप जानते हैं कि दो ही समय, दो ही वक्त ऐसे होते हैं जब हमारी आंखों से आंसू आते हैं। एक है गम का वक्त और एक है खुशी का वक्त। पर एक तीसरा वक्त भी होता है जब कभी-कभी हमारी आंखों से आंसू टपकने लगते हैं। वो वक्त होता है जब हम पूजा करते हैं। क्यों होता है ऐसा? आज इसी रहस्य को जानेंगे कि पूजा करते समय कभी-कभी हमारे आंसू टपकने लगते हैं, तो इसके पीछे का रहस्य क्या है। आज बात करने वाले हैं कि जब भी पूजा करते हैं तो आपकी आंखों से आंसू क्यों निकल आते हैं। बहुत से लोगों के प्रश्न होते हैं कि पूजा करते हुए हमें रोना क्यों आ जाता है। चलिए आज इसके बारे में, इसके रहस्य को आपसे साझा करते हैं। शास्त्रों और पुराणों में ये कहा गया है कि अगर पूजा करते समय आपकी आंखों से आंसू निकलते हैं तो ये समझना चाहिए कि ये एक ईश्वरीय शक्ति का संकेत है। जब आप भगवान के किसी भी रूप का ध्यान और उनकी पूजा में लीन होते हैं, इसका अर्थ है कि भगवान के उस रूप के साथ आपका गहरा कनेक्शन हो गया है, या आप इसे यूं कह सकते हैं कि आपके द्वारा की गई पूजा सफल हो गई है, जो आपकी खुशी के आंसुओं के रूप में छलक जाती है। आप उस समय पर भगवान की पूजा को और भी गहरा करने की कोशिश करें, आप उनसे अपनी मनोकामना कहने की कोशिश करें, क्योंकि यही वो वक्त होता है जब भगवान आपके साथ पूरी तरह से जुड़े हुए हैं और ये जो ऊर्जाएं हैं ये आपकी बात को सुनने में सक्षम हैं। आप भगवान से जो भी कहेंगे, जो भी आप इच्छा करेंगे, जो भी आप मनोकामना करेंगे, वो आपकी हर मनोकामना, हर इच्छा को सुनेंगे और उसे पूरा करने के लिए भी पूरी कोशिश होगी। तो इस प्रकार से ये वो समय है जब आप पूरी तरह से भगवान के साथ जुड़ चुके हैं, भगवान में लीन हो चुके हैं। शास्त्रों में ये भी कहा गया है कि सच्चे मन से की गई पूजा सदैव ईश्वर स्वीकार करते हैं। यदि कोई व्यक्ति पूजा के समय जम्हाई ले, नींद आने लगे उसे, तो माना जाता है कि वो उस समय पर पूरी तरह से ईश्वर से जुड़ा हुआ नहीं है, वो अंतर्द्वंद की स्थिति में है, वो अच्छे तरीके से पाठ या पूजा नहीं कर रहा। ऐसे में उसका मन बेचैन रहता है और उसे वहाँ पर बैठने में परेशानी महसूस होती है। पर जब आपकी आंखों से आंसू निकल आए तो ये वो वक्त होता है जब ईश्वर के साथ आप पूरी तरह से लीन हैं। ये गहरा बंधन है, ये गहरा कनेक्शन है जब आप उसको और ख़ुद को एक ही सूत्र में बंधा हुआ पाते हैं। तो ये वो समय है जब आपको किसी भी और तरफ ध्यान ना देकर ईश्वर से अपनी प्रार्थना कह देनी चाहिए। दूसरी तरफ शास्त्रों के अनुसार ये भी माना जाता है कि पूजा करते समय आंखों से आंसू आना इस बात की ओर इशारा करता है कि आपका अंतर्मन और आपकी आत्मा शुद्ध हो रही है, अर्थात आपके मन से बुरे विचार दूर हो रहे हैं और आपके मन में व्याप्त बुराइयों पर आपकी जीत हो रही है। तो इसे किसी भी तरह से नकारात्मक ना मानते हुए पूजा में आंसुओं का बहना बहुत ही शुभ संकेत है, इसको समझना चाहिए।
उस समय पर ईश्वर की उस अनंत शक्ति का अनुभव करते हुए कभी-कभी आपकी आंखों में आंसू आ सकते हैं। ईश्वर पर आपका विश्वास दृढ़ हो सकता है, तो इसलिए इस दृढ़ विश्वास को अपने साथ हमेशा कायम रखें और ईश्वर पर अपना विश्वास और भी दृढ़ करने के लिए इन आंसुओं को आप एक शुभ संकेत मानें। उस समय पर आप ये मानें कि आप ईश्वर के सबसे ज़्यादा करीब हैं। आपके पास ईश्वर की वो असीम कृपा है जिसे आप देख पा रहे हैं, महसूस कर पा रहे हैं, एहसास कर पा रहे हैं। हमारे समस्त ब्रह्मांड में कण कण में बसी हुई ऊर्जा मानो आदि है, अनादि है और अनंत है। इसलिए जब भी पूजा करने बैठ जाते हैं तो आपकी आत्मा का कनेक्शन ईश्वर के साथ जुड़ जाता है। ईश्वर सर्वव्यापी है, समस्त सजीव और निर्जीव चीज़ों में ईश्वर शक्ति का वास है। इसी कारण जब आपकी अंतरात्मा का ईश्वर के साथ मन जुड़ जाता है तो ईश्वर आपको संकेत देते हैं। ये संकेत बहुत साधारण होते हैं, कभी आपके आंसुओं के रूप में, कभी आपकी श्रद्धा के रूप में और कभी आपके विश्वास के रूप में। अगर आप ईश्वर की आराधना में ध्यान लगाकर बैठे हैं तो इसका संकेत है कि आपकी आत्मा का ईश्वरीय शक्ति के साथ मिलन हुआ है। ऐसे समय में ईश्वर को अपनी मनोकामना अवश्य कहें। ऐसे समय पर ईश्वर से की हुई प्रार्थना का फल आपको अवश्य मिलता है। अधिकतर लोग इसे संजोग समझकर छोड़ देते हैं, मानते हैं कि ये तो एक सामान्य संकेत है, परंतु आपकी आंखों से आंसुओं का आना सामान्य संकेत नहीं है, ये एक चमत्कारी संकेत है। इसका गहरा प्रभाव आपको देखने को मिल सकता है अगर आप उसी समय अपनी मनोकामना उस ईश्वर से कह दें। आप देखेंगे वो कितनी जल्द पूरी होती है, कितनी तुरंत पूरी होती है। तो इस प्रकार से जब भी आपको पूजा करते हुए आंखों से आंसू आने लगे तो इसे आप बिल्कुल भी एक सामान्य संकेत ना माने। आप भगवान से जुड़ा हुआ संकेत मानकर इस शक्ति का एहसास करने की कोशिश करें, इस चमत्कार को अपने जीवन में उतारने की कोशिश करें। आज के लिए इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।